पिक्चर मालती चौहान का विष्णु राज के द्वारा दिखाया
तो पति था ना, तुम अपनी पत्नी को नंगा करके परोसने वाले तो तुम ही कमीने थे। तो तुम क्यों परोस रहे थे अपनी पत्नी का? तो जब परोस, तुम परोस रहे थे उसकी अश्लील तस्वीरें, वीडियोस, बातें, मार कुटाई, तब बहुत अच्छे थे। और मालती ज़रा सा किसी से बात कर ली तो ख़राब हो गई। तुम बैठ के दारू पिला पिला रहे थे, चार लोगों के बीच में नचवा रहे थे, ढोड़ी दिखा दिखा के, तब तुम बहुत अच्छे इंसान थे हाँ? और उसके बाद कौन कौन अपनी बीवी के साथ ऐसा करता है?
भी जा रहा है या जो भी है इंटरव्यू अगर बाइट भी दे रहा है तो उसमें कहीं से भी उसको ऐसा फील नहीं हो रहा कि उसकी पत्नी मरी है।
एग्जैक्टली, गोरखपुरिया के चेहरे पे ज़्यादा दर्द दिख रहा है रादर देन विष्णु। तो विष्णु तो कमीना है ही, उसको तो जेल जाना ही है, बिल्कुल जाना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। अभी इस वक्त बिहार की राजधानी पटना में है और पटना में महिला विकास मंच के कार्यालय में हम आए हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे महिला विकास मंच के ऑफिस में ही एक छोटा एक रूम है जहाँ पे जो भी यहाँ पे महिलाएं रहती हैं, जो भी लोग रहते हैं, कुछ ना कुछ कर रहे हैं। और यहाँ पे वीणा मानवी जी है जो कि बहुत ही अच्छी और महिला विकास मंच को जितनी तत्परता से लेके चला रही है, तमाम लोगों को काम भी दे रही है। और एक चूँकि बहुत सारे सवाल उत्पन्न हो रहे थे कि आखिर महिला विकास मंच चलता कैसे है, तो सबको चलाते हुए चलता है। बहुत सारे सवाल हैं, मैडम से करेंगे। फिलहाल स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
कैसी हैं?
अच्छे हैं।
एक एक बहुत बढ़िया, ये अच्छा लगा हमें और हमें लगा
तो इस छोटे से कमरे में आप देख रहे होंगे चार चार आठ चार बारह बारह लोग इस छोटे से कमरे में काम कर रहे हैं। और अभी एक लॉट आया है स्कूल का, मतलब 400 पीस का ऑर्डर है, तो उसी को कंप्लीट करके देना है। ये हमारा रोजगार विंग है, इसे प्रीति प्रीति शाह है हमारी इंचार्ज रोजगार विंग की, अभी वो नहीं है ऑफिस में, वही संभालती हैं, बखूबी इसको चलाती हैं। देखिए आप वहाँ पे भी देखिए, ग्रामीण महिलाओं को रोजगार आए दिन पेपर कटिंग्स वगैरह हमारा ये इस डिपार्टमेंट का काम। क्योंकि और देखिए ये बच्ची है, अभी आपने मीडिया में देखा होगा कुछ दिन पहले एक केस के सिलसिले में आई है। तो ऑलमोस्ट जितनी महिलाएं हैं दुख से ही पीड़ित होके आती हैं, हमें उनकी परिचय नहीं देना चाहिए। लेकिन एक बात बताइए, जिनका कोई सहारा नहीं होता, आज वो बेसहारा इसलिए हैं क्योंकि उनके हाथ में अगर पैसे होते तो कहीं पे भी कमा खा लेती है लोग। सबसे बड़ा प्रताड़ना को रोकने का एक कारण, अगर महिला सशक्त है, उसके हाथ में दो पैसे हैं, तो वो मार कुटाई खाने से बच सकती है, वो कहीं पे भी जाके अपना दाल रोटी सुकून से खा सकती है। तो इसलिए हर महिला को सशक्त होना ज़रूरी है, नहीं तो परेशानियां तो बढ़ती हैं। आज मालती चौहान चली गई, आपने देखा वो सशक्त होते हुए भी चली गई, मोह माया के जाल में फंस के आखिर नुकसान किसका हुआ? उसका पति सोशल मीडिया पे पूरी तरह उसको बर्बाद कर दिया, कर दिया ना सोशल मीडिया के।
वहाँ वहाँ पे हम आएंगे। सबसे पहले हम आपको धन्यवाद कहना चाहेंगे कि तमाम ये पीड़ित शोषित जो भी महिलाएँ हैं, इन लोगों को आपने काम दिया और खुद को बताया कि आप बहुत कुछ कर सकती हो और ये लोग कर रही हैं, खुद कमा रही है।
पूरी टीम का काम है, पूरा टीम मिलके।
जी।
ये जैसे टेंडर उठाने का काम अरुणिमा जी और फाहिमा जी और सारे लोग मिलके हम लोग मार्केट से टेंडर उठा के लाते हैं। फिर वो काम को प्रीति जी को हैंड ओवर किया जाता है। प्रीति जी फिर इन लोगों को हैंड ओवर करती है। पूरा सिस्टम बना हुआ है ना कि भाई एक बार इसलिए मैंने सोशल मीडिया पे डाल भी दिया कि भाई लॉट में किसी को पेटीकोट ब्लाउज ये वो सिलना है तो आप महिला विकास मंच को सहारा दीजिए आप लोग, ताकि कुछ महिलाओं को मदद मिल सके। सबको ज़रूरत होती है इन चीज़ों की।
चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो।
अच्छा, जानना चाहेंगे मैडम, चूँकि अभी आपने चर्चा किया मालती चौहान, तो निश्चित तौर से गरीबी को मात देने वाली मालती जैसे भी हो, आज मालती चौहान इस दुनिया में नहीं रही। कई तरह की बातें, कई तरह का चर्चा भी सामने आ रहा है, कई तरह के लोग बातें कर रहे हैं, कोई कह रहा है कि उसका पति ही दोषी है, कोई कुछ और कह रहा है, कोई कुछ और कह रहा है। आपको क्या लगता है, चूँकि महिलाओं की सशक्त करने की बात आती है तो तमाम पीड़ित महिलाओं के साथ आपका कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से आप जुड़ जाती हैं, क्या कहें?
मेन का आ, सबसे पहला सोशल इफ़ेक्ट जो कहते हैं ना, सोशल इफ़ेक्ट मामला है ये। ये जो सोशल प्लेटफॉर्म पे, यूट्यूब्स पे हर निजी चीज़ को सड़क पे लाने की जो परंपरा चल गई है आज के युवाओं के द्वारा, घर घर की कहानी है। कहीं पत्नी शक में पति के पीछे भाग रही है तो कहीं पति शक में भाग रहा है। ये आज के डेट में 80 प्रतिशत घरों की ये कहानियाँ हैं। कौन सी पत्नी ऐसी है जो अपने पति पे, आप यहाँ हो का पत्नी कभी शक नहीं की होगी, आप पे खूब की होगी। तो ऐसी चीजें हैं, तो इन चीजों को क्या सोशल मीडिया पे ले आएँगे या चीजें बंद कमरे में बैठा के भी आप समझा सकते थे। तो ये विष्णु राज जो सोशल मीडिया पे आके इस तरह अपनी पत्नी के लिए गंद मचा रहा था, तो वो कमजोर महिला थी, बर्दाश्त नहीं कर पाई, मार दी गई या मर गई, हर परिस्थिति में उसकी मौत तो हो गई।
अच्छा, मालती चौहान का तो अर्जुन के साथ भी अफेयर बताया, उसके साथ विष्णु राज शादी भी करा दिया।
आज लेकिन अर्जुन अगर अफेयर होता या वो होता, प्रशासन इतनी बेवकूफ नहीं है, प्रशासन भी बारीकी से काम कर रही है। जैसे उसने विष्णु राज को उठाया वैसे वो उसको भी उठा लेती, अर्जुन को भी उठा लेती, लेकिन वो जान रहा है कि उसका कोई रो-, अर्जुन का क्या, वो कहीं जाते थे, इन लोग को ड्राइविंग नहीं आती थी तो अर्जुन गाड़ी चलाता था, हम्म, एक ड्राइवर के रूप में आया, फिर एक भाई बनता है, भाई इन दिनों उनके वीडियोस डाउनफॉल में जा रहे थे, फिर ऐसा भी हो सकता है एक षड्यंत्र रचा गया हो कि ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे तो चलेगा, कुछ भी हो सकता है। फिर ऑडियोज आए।
एक, एक वीडियो मालती चौहान का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें मालती बोल रही है कि आ, आ, गोरखपुरिया भौजी हैं कि गोरखपुरिया भौजी आप तो कम से कम आपको सच्चाई पता है, मैं पूरी तरह से बदनाम हो गई हूँ, आप कम से कम सच बता दीजिए कि कहानी क्या है, कैसे है। तो इस पे आपको
हाँ, तो अगर देखिए मालती तो अब रही नहीं, और गोरखपुरिया को सही में कोई कहानी पता थी तो वो उससे गुहार लगा रही थी कि आपको सच्चाई पता है, आप बता दीजिए। कई बार क्या होता है, पत्नियां जब बहुत त्रस्त हो जाती, क्योंकि विष्णुराज बहुत मारता पीटता था, आए दिन देखते थे नहीं, गंद मचा, दोनों लड़ लिया झगड़ लिया, किसी का हाथ टूटा पैर टूटा, हाँ हाँ डालता था।
सोशल मीडिया पर
तो ये मारने की आदत तो थी, तो हो सकता है अब जिस चीज़ को हम जान रहे नहीं रहे हैं, वैसी परिस्थिति में कोई महिला कुटाते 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 कभी ना कभी तो उसका भटकाव जीवन में हो ही सकता है। कोई प्यार से पुचकार दिया, भटक गए। तो पति इतना मारेगा, पीटेगा, कुटाई करेगा, उसके बाद फिर उसको सोशल मीडिया पे बदनाम करेगा और उसके बाद खुद ही खड़ा होकर शादी भी कराएगा। तो ये पति पति कहलाने लायक है क्या? पहले वो महिला है तो सारे लोग उंगली उठाने के लिए तैयार बैठ गए।
कुछ लोग तो कह रहे हैं कि शादी कराया तो इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं, क्योंकि वो चाहता था कि किसी भी तरह सोशल मीडिया पर बदनाम हो जाए, कोई राधिका नाम की लड़की से उसका
कारण कुछ नहीं है, कारण कुछ नहीं है। यस, मैं आ रही थी उसी पे, राधिका से उसको शादी करनी थी, वो किसी तरह एक षड्यंत्र रच के इसको बदनाम किया। बदनाम करने के बाद जब ये वापस ये तो सोचा कि चली गई जीवन से, लेकिन ये वापस घर में आ गई, फिर इसके गले की हड्डी बन गई, आराम से उसको मारा, टांग दिया। यही है स्टोरी। इसके अलावा क्योंकि राधिका का, राधिका को क्यों छोड़ा जाए भाई, तुम भी कल्प्रिट हो, तुम पे भी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
राधिका तो अभी फरार चल रही है।
हाँ बिल्कुल, फरार चल रही है, चलना भी चाहिए उसको फरार, क्योंकि वो भी एक कल्प्रिट है। क्या उसके मर्डर में राधिका का रोल नहीं हो सकता है क्या? ज़रूर हो सकता है। ये पुलिस को देखिए, अब इस मामले को अगर प्रशासन ही सुलझा सकती है प्रॉपर।
अच्छा, आपको क्या लगता है, चूँकि उत्तर प्रदेश को कहा जाता है कि जोगी सरकार है, वहाँ बहुत बढ़िया से कानून काम करता है, जो भी वहाँ की प्रशासन है ईमानदारी पूर्वक कर्मठता से काम करती है। आप देखिए होंगे कुछ दिन पहले आकांक्षा दुबे वाला कांड में भी समर सिंह जेल तो गया, लेकिन अभी तक लोगों को ये कोई प्रूफ नहीं दे पाया कि समर सिंह दोषी है कि निर्दोष था, और अभी इस तरह वो मामला अभी भी उलझा हुआ है। आपको क्या लगता है कि इसी तरह ये मामला उलझ के रह जाएगा? हो सकता है कि कोई और
नहीं नहीं, कुछ नहीं होगा, ये उलझ के रह जाएगा, फिर पता चला कुछ दिन बाद अर्जुन भी जेल से बाहर निकल जाएगा।
विष्णु,
हाँ विष्णु, सॉरी <clears throat> विष्णु भी जेल से बाहर निकल जाएगा। कुछ नहीं होता है, प्रशासन कोई भी कड़ा स्टेप नहीं लेती है। सबसे पहले आ, सरकार को अब अति शीघ्र यूट्यूबर्स के लिए कड़ा कानून लाने की ज़रूरत है, एक नॉर्म्स बनाने की ज़रूरत है जिसमें क्लियर लिखा हो कि आपको ये करना है, ये नहीं करना है, ये करना है, ये नहीं करना। एक यूट्यूब के खेल के कारण आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा बर्बादी हो रहा है, कितना ज़्यादा चीज़ खराब हो रहा है। अरे आप वो क्यों नहीं देते हो यूट्यूबर्स जी जो आप लोगों को समाज को अच्छा बना सके। आज वो गोरखपुरिया इतनी गालियां बकती है, इतना गंदा गंदा मीडिया के सामने भी गाली गलौची, इस तरह से हरकतें करती हैं। तीन तीन बेटियां हैं, कल को बेटी जवान होगी तो कम से कम वही सीखेगी ना जो तुम तुम्हें दिख रहा है वही वो करेगी। चिल्ला लेने से तुम संस्कारी महिलाओं में कैसे आओगी, इस पे विचार करो कि तुम्हारी भाषा, मर्यादा, किसको कैसे बात करना है, थोड़ा सलीके में आओ। सिर्फ चिल्ला हाय हाय चिल्लाने से काम होता है, बताइए ना। तो
गंद तो फैला ही दिया है लोग। और मालती चौहान, हालांकि मामला चूंकि मौत से रिलेटेड है, फांसी से रिलेटेड है, कह रहा लोग कि सुसाइड कर ली है, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं ये मर्डर है।
अच्छा, सुसाइड भी कर ली, हम मान भी लेते हैं, तो सुसाइड में भी वो धारा बनती है कि किस परिस्थिति में किसने आत्महत्या की, क्यों उसको सोशल मीडिया पे बदनाम किया गया?
बहुत तरह
बदनाम करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो ये तमाम लोग मिलके उसे आ, मारने का काम किए हैं। तो अगर ये सुसाइड भी है तो भी उन लोगों को जेल होना है कि उसका मौत का कारण क्या था? मौत का कारण ये
पहले तो वो लाइव आई थी मालती चौहान और बोली थी कि हम अपने ससुराल जा रहे हैं, जो होगा सो
जा रहे हैं, सज धज के एकदम आई थी ससुराल जाने के लिए और यहाँ तक बोल रही है उस वीडियो में कि आ, मैं भीख मांग लूँगी लेकिन तुम्हारे सामने हाथ, जो लड़की इतनी कॉन्फिडेंट है, तुमने उसका इस्तेमाल किया, उसकी कमाई से, करोड़ों की कमाई से तुम बेटा इतना बड़ा घर बना लिए और बड़का स्टूडियो में चैम्बर में बैठने लगे हो, वो चैम्बर भी मालती चौहान का ही चैम्बर था। तो ऐसे ऐसे पुरुषों को तो एकदम बीच चौराहे पे सरा, मतलब क्या ही बोल सकते हैं, हम नहीं बोल सकते, मतलब एकदम गुस्सा आता है कि खुद कोई काबिलियत नहीं इनमें, महिलाओं का इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल करके महिला जब आगे चली जाती है तो उसे बदनाम कर दो और बदनाम करके उसका जान ले लो।
नंगा नंगा भी पिक्चर मालती चौहान का विष्णु राज के द्वारा दिखाया गया।
तो पति था ना, तुम अपनी पत्नी को नंगा करके परोसने वाले तो तुम ही कमीने थे, तो तुम क्यों परोस रहे थे अपनी पत्नी का? तो जब परोस, तुम परोस रहे थे उसकी अश्लील तस्वीरें, वीडियोस, बातें, मार कुटाई, तब बहुत अच्छे थे। और मालती जरा सा किसी से बात कर ली तो खराब हो गई। तुम बैठ के दारू पिला, पिला रहे थे, चार लोगों के बीच में नचवा रहे थे, ढोड़ी दिखा दिखा के, तब तुम बहुत अच्छे इंसान थे। हाँ, और उसके बाद कौन कौन अपनी बीवी के साथ ऐसा करता है जी कि नाइटी में बोलो वीडियो बना के सड़क पे ले आओ, दारू पी के डांस करने लगो, कोई सभ्य मर्द करेगा ये सब काम? लेकिन विष्णु राज करता था ये काम।
पैसे के लिए एकदम गिर गया था।
तो वो पैसे के लिए इतना, ही इज़ अ क्रिमिनल, इसे क्रिमिनल कहते हैं कि पैसे के लिए इतना गिर जाए कि कुछ भी कर सकता है। जो अपनी बीवी को नंगा नाच करा सकता है वो कुछ भी कर सकता है ना।
अच्छा, आपको क्या लगता है गोरखपुरिया भौजी का भी इस षड्यंत्र में कुछ हाथ है?
देखिए वो जो थोड़ा बहुत पहले की होगी वो सिर्फ व्यूज़ कमाने के लिए उसने किया होगा, लेकिन अभी जो उसका देख रहे हैं, थोड़ा अनुभव हम भी रखते हैं, अभी जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं कि वो सही में उसके अंदर कहीं तड़प हो सकता है, उसके अंदर का गिल्ट होगा कि हम ये जानते हुए भी उसको बचा नहीं पाए, उसका अंदर का गिल्ट उससे काम करवा रहा है।
अच्छा, विष्णु राज का आप देख रही हैं वीडियो तमाम, चाहे वो जेल भी जा रहा है या जो भी है, इंटरव्यू अगर बाइट भी दे रहा है तो उसमें कहीं से भी उसको ऐसा फील नहीं हो रहा कि उसकी पत्नी मरी है।
एग्जैक्टली, गोरखपुरिया के चेहरे पे ज्यादा दर्द दिख रहा है रादर देन विष्णु। तो विष्णु तो कमीना है ही, उसको तो जेल जाना ही है, बिल्कुल जाना चाहिए। और अभी तो जेल में ही है, लेकिन उसको सजा होनी चाहिए। अब अगर ये गो ये मालती के कमाई से पता चला दस लाख रुपया थाना को ही दे दिया, चार्जशीट का खेल है, चार्जशीट हो जाएगा गड़बड़, विष्णु निकल जाएगा बाहर।
पूरा वीडियो रील्स बना के करोड़ों रुपए कमाया है,
अब करोड़ों कमाया है, डेफिनेटली इसकी कमाई करोड़ से ऊपर तो गई ही होगी। अभी
पैसा कमा लिया तो मालती किसी काम की नहीं रही।
किसी काम की नहीं रही। अभी ये एस्टेब्लिश हो गया, अब तो इसका चैनल सबसे पहले तो इसको पूरी तरह बर्बाद कर देना चाहिए और समाज को बहिष्कार करना चाहिए इन चीज़ों का। प्रशासन तो बाद में करेगी, समाज, हम आप कहते हैं गोरखपुरिया अच्छा वीडियो नहीं बनाती, समाज में अश्लीलता परोसती है, तो उसको बढ़ावा देने वाला कौन है?
आप और हम ही ना हैं कि वीडियो देखते हैं तो आप उसको कैसे दोष दे सकते हैं आप? तो आप अपनी मानसिकता बदलिए ना पहले।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा जिस तरह की कहानी अभी चल रही है गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश की पुलिस को क्या कहा जाए, जिस तरह की परिस्थिति बनी हुई है। हालांकि पहले भी इस तरह के मामले हुए हैं आकांक्षा दुबे वाले मामले में, लेकिन क्लियर कुछ नहीं हो पाया कि सच्चाई क्या है। इस तरह अभी भी चल रहा है। अब देखिए क्या होता है मालती चौहान और विष्णुराज के मामले में, कौन दोषी है ये तो समय आएगा तो पता चलेगा, लेकिन विष्णुराज दोषी है कि नहीं है, लेकिन यदि देखा जाए तो डायरेक्ट रूप से विष्णुराज सबसे बड़ा दोषी है। वो हत्या किया है कि नहीं किया उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन जिस तरह वो अपनी पत्नी के साथ जिस तरह का वीडियो रील पैसा कमाने के लिए बना रहा था, या जिस तरह की अफवाह है, या जिस तरह का स्क्रिप्टेड प्लान कर रहा था, तो कहीं ना कहीं विष्णुराज को दोषी माना जा रहा है, ऐसा लोग कह रहे हैं। तमाम खबरों के साथ बने रहिए। कैमरा पर्सन राजू के साथ मैं अशोक तिवारी। Thank you.